अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube। आज के इस लेक्चर में chapter 7 matrices exercise है 7.4 और क्वेश्चन है 3। Find the adjoints of the matrices given in question 2। अब क्वेश्चन 2 में जो matrices दिए हुए थे उसके एडजॉइंट्स निकालने हैं। अब एडजॉइंट्स में क्या होगा, जो लीडिंग एलिमेंट्स होंगे वो उनकी जगह चेंज हो जाएगी और बाकी के जो एलिमेंट्स होंगे उनकी साइंस चेंज हो जाएंगी, ठीक है। सो अगर हमने, अगर आपको याद हो तो आप अपनी बुक में देख सकते हैं, जो क्वेश्चन नंबर 1 है उसका अगर हम एडजॉइंट निकालें तो यहाँ पर जो प्लेसेस हैं उसकी चेंज हो जाएगी, यानी कि ये हो जाएगा 6 2 और बाकी के साइन चेंज यानी कि माइनस थ्री और माइनस फोर, ठीक है। इसी तरह बी का भी दोनों के प्लेसेस चेंज होंगे, यहाँ पर आप चाहें तो लिख सकते हैं एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है, इज़ इक्वल टू, अब प्लेसेस चेंज होंगे यानी कि ये हो जाएगा 2 इधर माइनस फोर इधर और बाकी माइनस टू और फाइव, ठीक है। इन एलिमेंट्स की साइन चेंज होगी और इन एलिमेंट्स की जगह चेंज होगी, ठीक है। ये है लीडिंग एलिमेंट्स तो इनकी जगह चेंज होगी और बाकी के जो एलिमेंट्स हैं उनकी साइंस चेंज होंगी, ठीक है। इसी तरह से सी है तो सी के भी जो लीडिंग एलिमेंट्स हैं उनकी जगह चेंज होगी तो ये हो जाएगा माइनस टेन माइनस फोर और बाकी ये जो साइन चेंज होंगी तो हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस एट। सो यहाँ पर हम लिख सकते हैं एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है। इसी तरह डी एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लेसेस चेंज होंगी तो स्क्वायर रूट 9 ऊपर चला जाएगा, 2 इधर आ जाएगा, बाकी के साइन चेंज होंगी तो ये माइनस में हो जाएंगे, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल था एडजॉइंट ऑफ ए निकालना। लीडिंग एलिमेंट की प्लेसेस चेंज होंगी और बाकी के जो एलिमेंट है उनकी साइंस चेंज होंगी। तो आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा। मज़ीद एक्सरसाइजेज एंड क्वेश्चंस के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही अपने classmate and फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।